नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका इंडिया टीवी पर। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी और मेरे साथ है वैभव। वैभव, मैं ज्यादा सवाल नहीं पूछूंगी, सीधे मैच का अपडेट दे दीजिए।
जी बिल्कुल, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे जो आज का फर्स्ट क्लास मैच शुरू हुआ था ऑस्ट्रेलिया ए और इंडियंस टीम इंडियंस के बीच में, जिसमें विराट कोहली और केएल राहुल नहीं खेले थे, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमें एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे जितने भी जो बड़े जितने भी खिलाड़ी हों जो इस समय बल्लेबाजी के लिए उतर रहे थे मैदान पर, कि अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। लेकिन पृथ्वी शॉ और शुभमन गिल को छोड़कर किसी भी भारतीय बल्लेबाज के बल्ले से रन नहीं निकले हैं। पहले दिन का पहला सेशन खत्म हो चुका है और भारत ने छह विकेट के नुकसान पर जोतना सिर्फ 111 रन बनाए हैं, जिसमें से पृथ्वी शॉ के 40 रन हैं, शुभमन गिल के 43 रन हैं।
हम्म।
अगर आप इन दोनों का जोड़ते हैं तो इनके बनते हैं तिरासी रन इन्होंने बनाए हैं।
तिरासी रन।
तो आप ये सोच लीजिए बाकी के जो चार बल्लेबाज आउट होकर गए हैं उनमें से इन सब बल्लेबाजों ने 30 रन भी नहीं बनाए हैं।
हम्म।
तो ये दिखाता है कि आज के दिन जो पहला फर्स्ट क्लास मैच ये शुरू हुआ था, उसके पहले दिन के पहले सेशन में भारतीय खिलाड़ियों ने जो उसने बहुत स्ट्रगल किया है,
बहुत स्ट्रगल किया। और वैभव, जिन दो खिलाड़ियों का आपने नाम लिया, युवा खिलाड़ी, इन लोगों से हालांकि इनके पिछले परफॉर्मेंस को देखकर बहुत ज्यादा उम्मीदें नहीं थी, लेकिन उम्मीद पे यही खरे उतर रहे हैं। लेकिन रिद्धिमान साहा भी अ, अ, अभी संभाले हुए हैं।
ठीक है, रिद्धिमान साहब अभी जरूर संभाले हुए हैं, लेकिन अगर जिस तरीके से आपने पहले पृथ्वी शॉ और शुभमन गिल की बात की, तो जो पहला प्रैक्टिस मैच हुआ था उसमें इन दोनों के बल्ले से ज्यादा रन नहीं निकले थे। लेकिन आज पृथ्वी शॉ के साथ अच्छी बात यह रही कि पृथ्वी शॉ ने अपना अटैकिंग जो उसका नेचुरल गेम है ना, स्टार्ट से जाके अटैक करना, वो खेला उन्होंने। लगभग उनतीस गेंदों पे उन्होंने चालीस रन बनाए। तो ये दिखाता है कि पृथ्वी शॉ बड़े अच्छे माइंड सेट के साथ आज मैदान पर उतरे थे और जो शॉट्स उनके जिनको जो शॉट्स उनके पास हैं वो शॉट्स आज उनके बल्ले से हमें देखने को मिली। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो आज का मैच है वो पिंक बॉल से खेला जा रहा है, डे नाइट मैच है, तो शुरुआत में आते ही जो पिंक बॉल थोड़ी सी थोड़ी सी स्विंग भी होती है, लेकिन आज जो शुरुआत में हमें देखने को मिला ऑस्ट्रेलियन पिचेस है, गेंद काफी ज्यादा बाउंस हो रही थी, काफी उछाल था, शायद जिसका शिकार मयंक अग्रवाल भी हो गए। बहुत ही एक शानदार गेंदबाजी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हुई, जिसमें मयंक अग्रवाल, या अगर मैं बात करूं मयंक अग्रवाल और शुभमन गिल जिन दो गेंदों पे आउट हुए, वही गेंदें थी जो बल्लेबाजों के में अगर मैं बात करूं आउट होने वाली गेंदें थी।
हाँ, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से।
बाकी जितने भी बल्लेबाज आउट हुए, चाहे पृथ्वी शॉ हो, अजिंक्य रहाणे हो, ऋषभ पंत हो, हनुमा विहारी हो, ये सब अपना विकेट थ्रो करके गए हैं।
लेकिन पिंक बॉल का आपने जिक्र किया, तो पिंक बॉल तो इन दोनों ही टीमों के लिए, अगर बात इंडिया की की जाए तो अपर हैंड पिंक बॉल में इंडिया का है। तो अब जब इंडियन टीम ऑलमोस्ट आउट हो चुकी है, बॉलिंग कराने आएगी, तो क्या वो अपर हैंड इस्तेमाल कर पाएगी? क्या वो अच्छा प्रदर्शन बॉलर्स का हमें देखने को मिलेगा?
देखिए, पिंक बॉल से खेलने का ज्यादा एक्सपीरियंस ना ऑस्ट्रेलियंस के पास है।
क्योंकि अब बॉलर्स पे भी निर्भर है। हम्म।
जो ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया टीम है या जो ऑस्ट्रेलिया का डोमेस्टिक cricket है, वहां पर पिंक बॉल का इस्तेमाल भारत से ज्यादा हो चुका है।
हम्म। हम्म।
भारत में एक टेस्ट मैच जरूर खेला जा चुका है, दिलीप ट्रॉफी में भी पिंक बॉल का इस्तेमाल हमारे यहाँ हो चुका है, लेकिन जो ऑस्ट्रेलियन cricket है वहां पे थोड़े मैचेस ज्यादा खेले गए हैं, उनको ज्यादा पता है इस गेंद का कि कैसे इस गेंद का इस्तेमाल सही से किया जाता है, जो आज उनके गेंदबाजों ने किया।
हो चुका है।
और आज तो मिचेल स्टार्क भी नहीं थे, जेम्स पैटिंसन नहीं थे, हेजलवुड नहीं थे, तो जित जी बिल्कुल।
हाँ, मैं ये यही आपसे पूछना चाह रही हूँ कि ये ऑस्ट्रेलिया की बेस्ट टीम नहीं है, उनके सारे मजबूत प्लेयर्स हैं नहीं, तो अभी ये फर्स्ट क्लास मैच में ये हाल है, सोचिए सत्रह तारीख को टेस्ट मैच में तो बहुत ही मुश्किल होने वाली है।
और बिल्कुल हमारी तो बिल्कुल बिल्कुल उनकी जो ए टीम अगर हम बात करें, ए टीम खेल रही है, मे टीम मेन टीम तो उनकी दूर दूर तक भी इस टीम में नजर नहीं आ रही।
हाँ, नहीं आ रही है।
अगर हम 11 खिलाड़ी की बात करें तो शायद दो या तीन खिलाड़ी होंगे जो आगे चल के पहला मैच खेलेंगे। तो वहीं भारतीय टीम की अगर हम बात करें, जो बल्लेबाज छह आउट हुए हैं, उनमें से आप सिर्फ दो बल्लेबाज जिनको अंदर लाएंगे वो होंगे विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा।
हम्म। चेतेश्वर पुजारा
अजिंक्य रहाणे जरूर मैच खेलेंगे, मयंक अग्रवाल खेलेंगे, शुभमन गिल खे, पृथ्वी शॉ खेलेंगे, हनुमा विहारी खेलेंगे।
खेलेंगे,
तो ये सब जो जैसे हनुमा विहारी हो गए, अजिंक्य रहाणे हो गए, रिद्धिमान शाह हो गए, तो जो इन दोनों इन बल्लेबाजों से रन नहीं बने, चाहे मयंक अग्रवाल, इनसे भी जो रन नहीं बने ना, तो एक परेशानी का सबब है, क्योंकि मयंक अग्रवाल के तो इस पूरे दौरे में अब तक रन नहीं बने हैं।
रन नहीं बने।
अगर हम शुरुआत करें ओडीआई से पहले दो ओडीआई मैच उन्होंने खेले, उसमें उनके रन नहीं निकले, आज भी उनके रन नहीं निकले। तो भारतीय टीम के लिए जो आप पहला टेस्ट मैच से पहले ये चिंता की बात जरूर है कि आपके जो बल्लेबाज हैं उनसे ना इतने अच्छे तरीके से रन नहीं निकल रहे।
मतलब मयंक को बहुत ही ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि बहुत जिम्मेदारी मयंक के कंधों पर भी होगी। और ये, ये वो सिचुएशन है जब हम उन बड़े खिलाड़ियों को मिस करते हैं जो टीम का हिस्सा नहीं है। रोहित शर्मा का के, के लिहाज से भी आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, टेस्ट क्लियर होगा नहीं होगा पता चलेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल इंपॉर्टेंट है उनका रिपोर्ट आना। तो देखिए पिछले दौरे पर जब मयंक अग्रवाल ऑस्ट्रेलिया गए थे ना, तब वो बतौर एक युवा खिलाड़ी गए थे, तो, तो सब सामने आपके तब दूसरे बल्लेबाज थे जो लगातार ओपनिंग कर रहे थे, ओपनिंग का जिम्मा संभाल रहे थे। लेकिन इस बार मयंक अग्रवाल एक सीनियर खिलाड़ी की तरह इस टीम में रहने वाले हैं, क्योंकि आपके साथ सामने शुभमन गिल और पृथ्वी शॉ में से ही कोई ओपनिंग करने वाला है और ये दोनों ही युवा खिलाड़ी हैं।
रहने वाले। हम्म।
हम मयंक अग्रवाल का आईपीएल भी बहुत अच्छा गया था, लेकिन उस आईपीएल के बाद आईपीएल में भी थोड़ा हमने ये देखा कि जो शुरुआत का एक दौर था उसमें उन्होंने बहुत रन बनाए थे।
हाँ, उसके बाद वो कन, वो, वो शुरू, हाँ, इंजरी के बाद, लेकिन वो उस, थोड़ी कंसिस्टेंसी हमने मिस की थी उनकी।
इंजरी के बाद बिल्कुल बिल्कुल इंजरी के बाद उनके बल्ले से बहुत ज्यादा रन भी नहीं निकले थे और अब तक ऑस्ट्रेलिया दौरे में भी हमने उनके बल्ले से रन निकलते हुए नहीं देखे हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो पहली पारी थी, इस पहली पारी में ऑस्ट्रेलिया का एडवांटेज है, ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों को एडवांटेज है, बहुत अच्छी उन्होंने गेंदबाजी की है।
एडवांटेज है।
अब ये देखना जरूर होगा कि जब भारतीय गेंदबाजों की बारी आती है वो कैसे गेंदबाज करते हैं, लेकिन जब भारतीय बल्लेबाजों को दूसरी पारी में जब मौका मिलेगा ना, तो उन्हें हम ये जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि जो जो खिलाड़ियों ने रन नहीं बनाए हैं उन्हें दूसरी पारी में रन बनाए।
हम्म। वो, वो प्रूफ करें।
और यहाँ ऋषभ पंत की बात करनी होगी, देखिए ऋषभ पंत तो अब एक बहुत, मतलब ऋषभ पंत का अगर हम बोले कि एक डिसअपॉइंटमेंट शब्द ना अब ऋषभ पंत पे एकदम ठीक बैठ रहा है।
हाँ। हम्म।
देखिए आज उनके पास एक बार फिर मौका था, रिद्धिमान शाह से ऊपर आए थे बल्लेबाजी करने और उन्हें आज बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज टीम में इंक्लूड किया गया था।
हम्म।
लेकिन आज भी फिर ऋषभ पंत मतलब शुरुआत में आए तो उन्होंने एक दो गेंद छोड़ी, मैं उनको देख रहा था, जब गेंद छोड़ने के बाद भी ना वो उस मोड में नजर आता कि यार मैं शॉट को मार लेता, तो आप मार लेते हो शॉट को, शायद आपको उस पर रन मिल जाते।
हाँ। हाँ। हाँ, पछतावे के, के बाद कोई फायदा नहीं है ना, आपको उसी वक्त अपना फॉर्म दिखाना पड़ेगा, गेम खेलना पड़ेगा वैभव।
तो बिल्कुल
और मेरे बुलेटिन का टाइम हो गया है, हम इस कॉन्वर्सेशन को यहीं वाइंड अप करते हैं और सेकंड पारी के बाद फिर हम मुलाकात करेंगे और मैच का अपडेट बताने की आपको कोशिश करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
बहरहाल आप हमारे साथ जुड़े, बहुत शुक्रिया, लेकिन अपडेट आपको लगातार मिलता रहेगा।